दोस्तों गोरिल्ला से तो हम सभी अच्छी तरह वाकिफ हैं। गोरिल्ला के हमले में आखर ऐसी कौन सी ऐसी बात है जो शेर जैसे खुंखार शिकारी भी इसके सामने कुटने टेकती नजर आते हैं। जानवरों से काफी ज्यादा होती है। ये एक मील की दूरी से आ रही आवास को भी आराम से सुन सकता है। और अगर इसी जगा हम इसके खरीबी रिष्टेदार तेंदुए की बात करें तो वो भी कुछ कम नहीं होता है। क्योंकि दोनों ही अपने शिकार को थर दबोचने के लिए अपने चबड़ों से शिकार की करदन परवार करते हैं। के जबड़े इतने मस्बूत होते हैं कि अगर कोई एक बार इनके बीच फंस जाए तो इसका यहां से जिन्दा बचके निकल पाना नावमकिनसा हो जाता है। इसके हाथ पैर बागी जानवरों के मखाबले कितने ज्यादा शक्तिशाली होते हैं। जिसका फाइदा इन्हें शेर या तेंद्वे से रडाई के दरान मिलता है। अपने इसी लंबाई का फाइदा ठाकर गोरिला तेजी से अपनी और लपकते हुए शेर और तेंद्वे के पीट पर वार करके उन्हें चारों खाने चित कर देता है। चुकि तेंद्वे का वजन शेर और गोरिले के मकाबले काफी कम होता है। इसलिए गोरिला से एक सबर्दस्त मुक्य खाने की बाद इसकी हालत तो उठने लाइक भी नहीं रह जाती। लेकिन हमारे राजा बापू यानि के शेर इतनी आसानी से आर नहीं मानते। ये दोनों एक दूसरे का बराबर की टक कर देते हैं। और ये तो जग जाहिर है कि बराबरी का मुखाबला देखने का मजाई कोछ और होता है। क्योंकि इसमें कुछ नहीं पता होता कि कौन सा खिलाली कब धोनी की तरह लास्ट बॉल पर छखका मार कर मैंच जिता दे। अलाकि अपनी खतनाक इमिज के उलट असल जीवन में गोरिल्ला काफी शान सभाव का जानवर होता है जो कि पिना बाद के किसी पर हमला नहीं करता है। लगन अगर कोई इन है या इनके परिवार को नुकसान पहुचाए या फिर इने लड़ने के लिए उकसाता है तो फिर ये सलमान भाई की तरह उस जानवर की चटनी बनाने की ऐसी कमिट्मेंट करते हैं कि फिर ये आपने आपकी भी नहीं सुनते हैं। प्येसाई का फोर्स आसानी से लगा सकता है जबकि एक खटा-खटा जवान शेर लगबगा 800 PSI का फोर्स लगा सकता है। प्यादे के एक शीर के पंजे बेहदे नुकीले होते हैं। इनके पंजो की थार किसी चाकू छुडी से कम नहीं होती। और इनके पंजो के नाखूनों की लंबाई लगबगा 8 से दस इंचिस तक होती है। किसी भी जानवर पर अपने पंजो से हमला करके उसकी खाल निकाल देना इसके बाई पंजे मेरा मतलब है बाई हाथ का काम है। एक 200 किलो के मामूली वजन वाले शेर को धोबी पचार दे रहा है। तक में शेर के मकाबले ज्यादा है तो इसके बावजूद भी शेर गोरिला को बराबर की टकर कैसे दे सकता है। तो इसका जवाब है कि शेर सिर्फ ऐसा इसलिए कर पाता है क्योंकि शेकार की मामले में बहुत ही मजजा हुआ खिलाड़ी है। शेर को अपने चंगुल में कैसे फसाना है और कब और कहा वार करने पर शेकार आसानी से चित्त हो सकता है। वहीं दूसरी तरफ गोरिला स्वाव से बिल्कुल भी लवाकु नहीं होता। अगर इसको लड़ने के लिए बार बार रक्साया ना जाए तो ये किसी को हाथ भी नहीं लगाता। शिकार करते वक ये बहुत जल्दी ठक भी जाता है। वहीं गोरिला का लड़ने का स्टैमिना शेर से कहीं ज्यादा होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवाना पिल्कुल भी ना पूलें थाकि हमारी ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो आप तक बिना रुकावट आसानी से पहुँचती रहें।